दोस्तों आज की वीडियो में जो indicator आपके सामने इंट्रोड्यूस कर रहा हूं, ये indicator सिर्फ शॉर्ट टाइम फ्रेम यानी scalper के लिए है, क्योंकि जब इसको बनाया गया था तो यही सोच के बनाया गया था कि मार्केट के अंदर जब शॉर्टर टाइम फ्रेम में अगर आपको कोई ट्रेड करना हो तो कैसे करें। तो अगर आप scalper है, फटाफट एंट्री लेकर फटाफट एग्जिट करना चाहते हैं, इस तरीके की ट्रेडिंग करना पसंद करते हैं, कुछ सेकंड से लेकर कुछ मिनट्स तक की ट्रेडिंग आप करना चाहते हैं, तो ही ये indicator आपके काम आएगा। तो आज की वीडियो में दोस्तों इंट्रोड्यूस करेंगे, इसके पीछे की स्टोरी को भी जानेंगे। तो चलिए समय बर्बाद नहीं करते हैं, देखते हैं और समझते हैं दोस्तों क्या ही indicator कैसे काम करता है। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का Trading Chanakya के यूट्यूब चैनल में। मेरा नाम है anmol mittal. आ, पीछे देखिए कंप्यूटर स्क्रीन पर हम आ गए हैं। जिस indicator की हम बात कर रहे हैं, indicator का नाम है Connor's RSI. ये देखिए, ये है indicator दोस्तों Connor's RSI. क्या करता है ये indicator? बेसिकली दोस्तों larry connors साहब ने और उनकी टीम ने रिसर्च करके इस indicator को इंट्रोड्यूस करा, और करने की जरूरत इसलिए पड़ी क्योंकि जो हमारा नॉर्मल RSI है यानी relative strength index, जो हमारा नॉर्मल indicator है, अगर आप जानते हैं तो बहुत अच्छी बात है, अगर इस indicator को नहीं जानते यानी RSI को नहीं जानते तो आई बटन में मैं लिंक दे रहा हूं, आप RSI indicator के बारे में डिटेल्ड जानकारी ले सकते हैं। अब यहां पर हम बात कर रहे हैं कि हमें Connor's RSI यानी इसकी जरूरत क्यों पड़ी है। इसकी जरूरत इसलिए पड़ी है क्योंकि जो नॉर्मल RSI है वो थोड़ा सा स्लो परफॉर्म करता है, यानी धीरे परफॉर्म करता है, एकदम रिएक्ट नहीं करता, और ये indicator एकदम रिएक्ट करता है, एवरी कैंडल्स पे रिएक्ट करता है और आपको एक ओवरबॉट एंड ओवरसोल्ड का सिग्नल देता है। RSI को तो टाइम लगेगा ओवरबॉट ओवरसोल्ड देने में, ये एक सेकंड में देगा, एक सेकंड मतलब एक कैंडल में देगा आपको कि कहां पर ओवरबॉट हो रहा है, कहां पर ओवरसोल्ड हो रहा है, जिससे आप फास्ट ट्रेडिंग डिसीजन अगर आप लेते हैं जो कि scalper करते हैं उनको काफी हेल्प कर सकता है ये indicator. तो किस तरीके से दिखता है इसको समझ लेते हैं, और बाकी एक ट्रेडिंग सेटअप भी मैं वीडियो में बताऊंगा तो उसको भी देखेंगे। तो यहाँ पर क्या करते हैं, सबसे पहले इंडिकेटर्स में जाते हैं। ये जो मैं ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म यूज कर रहा हूँ, FYERS का यूज कर रहा हूँ। अगर आप इसके अंदर अकाउंट खुलवाना चाहते हैं तो फ्री में खुल जाएगा, कोई एक्स्ट्रा चार्जेस नहीं है, अकाउंट मेंटेनेंस भी नहीं है। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन पे दे दिया आपको। चलिए अब यहाँ पर हम आगे, यहाँ पर हम करते हैं Connor's RSI, ठीक है ना। तो जैसे हमने यहाँ पर क्लिक करा तो कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है, और इतना ज्यादा होच-पोच आपको दिखाई दे रहा है कि आपको तो समझ ही नहीं आ रहा कि कब क्या करना है। लेकिन यकीन मानिए, हमारे ऊपर यकीन रखिए कि बहुत सिंपल भाषा में बहुत फैंटेस्टिक चीज आपको सिखाऊंगा, तो यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा। तो थोड़ा सा क्या करते हैं, इंटरफेस अच्छा कर लेते हैं ताकि आपको विजिबिलिटी अच्छी दिखाई दे, और थोड़ा सा हम इनपुट्स की भी बात करेंगे। तो स्टाइल्स में सबसे पहले आते हैं। तो स्टाइल्स में जो ये इसकी आ, इसको ग्रीन कर लेते हैं, इसको थोड़ा बोल्ड करते हैं, ठीक है, इसको ब्लैक कर लेते हैं, इसको भी बोल्ड करते हैं और इसको लाइन पे ले आते हैं।
ये बोल्ट हो गया है, ब्लैक हो गया है, ये लाइन पर आ गया है। और लेवल दोस्तों इसके 80-20 कर लेंगे हम, क्योंकि मेरा पर्सनल ऑब्जर्वेशन है कि 80-20 बेस्ट रहता है, बाकी आप अपने ऑब्जर्वेशन से कुछ भी रख सकते हैं। तो अब आपको थोड़ा सा ज़्यादा क्लैरिटी से दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, ठीक है। अब इसके अगर हम सेटिंग्स में जाए और इसके इनपुट्स पे ध्यान दें तो ये हमें क्या कहने की कोशिश कर रहा है जी, क्या क्या है इसके अंदर, किस तरीके से डेवलप्ड हुआ है। देखिए किस तरीके से ये बना है, इसके ऊपर मैं बहुत ज़्यादा डीप नहीं जाऊंगा। रीज़न क्या है कि अगर हम डीप चले गए तो आप ना तो उस डीपनेस को देखेंगे और वीडियो बीच में ही बंद कर देंगे। तो indicator काम कैसे करता है उसके बारे में आज की वीडियो है। बाकी अगर आपको बहुत ही डिटेल्ड ये जानना है कि कैसे ये वर्क कर रहा है, कैसे बना है, इसके बारे में आप मुझे लिख सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। अगर मुझे कोई रेलिवेंट कमेंट्स आते हैं, बहुत ज़्यादा आपकी रिक्वेस्ट आती है, तो मैं एक डिटेल्ड वीडियो उसके ऊपर ले आऊँगा। फिलहाल आप ये समझिए इसमें तीन कंपोनेंट यूज हुए हैं जिससे ये डेवलप्ड हुआ है। पहला कंपोनेंट है RSI लेंथ। इसमें एक RSI लेंथ का यूज किया गया है थ्री पीरियड की बाय डिफॉल्ट, इसको चेंज कर सकते हैं आप अपने अकॉर्डिंग। सेकंड चीज है इसमें अप एंड डाउन लेंथ का यूज किया जाता है जिसका पीरियड बाय डिफॉल्ट टू रखा गया है। तीसरा इसके अंदर एक आरओसी लेंथ यूज होती है जो बाय डिफॉल्ट हंड्रेड रखी गई है। आरओसी लेंथ की अगर मैं बात करूं तो ये सिंपली आप इस तरीके से समझिए कि पिछले हंड्रेड पीरियड्स को कैप्चर करके कितना प्राइस का मूवमेंट अप या डाउन जा रहा है, उसके हिसाब से नेगेटिव एंड पॉजिटिव सिनेरियो निकाला जा रहा है। बस यही किया जा रहा है, इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। फिलहाल कंफ्यूज आपको बिल्कुल नहीं होना है, सिंपल रखेंगे चीज़ों को और क्लैरिटी से समझने की कोशिश करेंगे। तो तीन कंपोनेंट्स यूज करके इस indicator को बनाया गया है। तो अगर मैं देखूं यहाँ पर आपको ये indicator जो हमने यहाँ पर लगाया हुआ है, फिलहाल हमने फाइव मिनट का टाइम फ्रेम रखा हुआ है निफ्टी का। अगर इस टाइम फ्रेम को मैं बढ़ाता हूँ, पंद्रह मिनट करता हूँ, तो क्या इसकी नॉइज जो दिख रही है वो कम होगी? नहीं, ये अभी भी उतना ही नॉइजी है जितना पाँच मिनट में नॉइजी था। अगर मैं इसका वन डे टाइम फ्रेम करता हूँ तो क्या इसकी नॉइज कम होती है? नहीं, अभी भी ये उतना ही नॉइजी है जितना पहले के टाइम फ्रेम में नॉइजी था। तो ये indicator बहुत नॉइजी है, ये लंबे ट्रेंड्स नहीं देगा आपको। ये उन्हीं के लिए है जिनको फटाफट एंटर होना है, फटाफट एग्जिट होना है, यानी बहुत शॉर्टर टाइम फ्रेम के अंदर अगर आप ट्रेड करते हैं, जैसे कि स्कैल्पर्स करते हैं, तो उनके लिए है। स्कैल्पर्स का काम क्या है? अपॉर्चुनिटी मिली, फटाफट ट्रेड लिया, प्रॉफिट मिला और फटाफट एग्जिट हो गए, यही करते हैं ना स्कैल्पर्स। तो ये दोस्तों वही करेगा, उससे ज्यादा कुछ भी नहीं करेगा, ठीक है।
तो स्पेशली ये वीडियो होगी स्कैल्पर्स के लिए, तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा आपको चार्ट बड़ा करके दिखाने की कोशिश करता हूँ कि कैसा परफॉर्म करेगा ये। तो पाँच मिनट के टाइम फ्रेम पर हम आगे किस तरीके से रिएक्ट कर रहे हैं एक बार उसको देख लीजिए। और एक छोटा सा सेटअप बनता है जिसमें आप ट्रेडिंग अपॉर्चुनिटी ढूंढ सकते हैं, उसको देखेंगे। तो यहाँ पर देखिए एक रुझान बना हुआ है। तो ये जो ऊपर के लेवल है इसमें देखिए, इसमें ये भी RSI की तरह जीरो से लेकर हंड्रेड तक ऑसिलेट हो रहा है, एक ऑसिलेटर है, ठीक है ना, जीरो से लेकर हंड्रेड तक ऑसिलेट होता रहता है, ये ऊपर नीचे हो रहा है, ठीक है। तो सबसे ऊपर का लेवल हंड्रेड है, सबसे नीचे का लेवल जीरो है, लेकिन इसके अंदर सेवेंटी और एटी का जो लेवल है वो क्या होता है, ओवर बॉट लेवल, यानी अधिकतम खरीदारी हो चुकी है। अब यहां से मार्केट डाउन जा सकता है। बेसिकली जब ये indicator इस लेवल के ऊपर आता है तो आपको शॉर्ट का ट्रेड ढूंढना चाहिए, इधर शॉर्ट की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। और नीचे का जो दोस्तों लेवल है जो थर्टी या ट्वेंटी हम कंसीडर कर सकते हैं, ये दोस्तों होता है ओवर सोल्ड, ओवर सोल्ड, ठीक है। यहां पर आपको लॉन्ग की यानी बाय की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए, यानी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी ढूंढनी चाहिए। यहां पर बेचने की यानी सेलिंग की, शॉर्ट सेलिंग, यहां पर बाय यानी लॉन्ग की अपॉर्चुनिटी आपको ढूंढनी चाहिए। ये हो गया है ओवरसोल्ड का लेवल, ये हो गया ओवरबॉट का लेवल। तो अगर हम यहाँ पर कैप्चर करें ये जहां जहां इसने पॉइंट्स बनाए हैं वहां पर मार्केट ने क्या रिएक्शन देता है, दे रहा है, उस पर अगर हम नजर डालें तो हमें कुछ जानकारी जरूर मिल जाएगी जो हम देख सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए, थोड़ा सा आप ध्यान देने की कोशिश करिएगा कि जब जब ये टॉप पॉइंट्स पर आ रहा है तो मार्केट का क्या रिएक्शन है, उस रिएक्शन को कैप्चर करने की कोशिश करिएगा और एज्यूम करेगा कि आप एक scalper है, आप बहुत देर नहीं रखेंगे ट्रेड को, कुछ ही देर रख के एग्जिट करने वाले हैं। अगर आप ऐसे ट्रेडर हैं तो ही इसको कैप्चर करिए। तो यहाँ पर देखिए एक हमें सिग्नल मिला इस कैंडल पे, ठीक है, इस वाली कैंडल पे जो ग्रीन कैंडल बनी है, थोड़ी सी नीचे वीक आपको दिख रही है, और उसके बाद दो रेड कैंडल बनी है, ठीक है। यहां पर देखिए इसने एक सिग्नल दिया कि जी यहां से थोड़ी सी वीकनेस आ सकती है। अगली दो पांच मिनट की कैंडल क्या बनी है, अगली दो पांच मिनट की कैंडल रेड है। यहां पर देखिए टू रेड कैंडल्स उसके पहुंचने के बाद, यानी अगर कोई आप scalper होते तो ये 10-20 पॉइंट्स की मूवमेंट थी निफ्टी की, आपको फटाफट ट्रेड में एंटर होकर फटाफट एग्जिट होना था, राइट। मतलब एक वीकनेस तो आई है, चाहे दो ही कैंडल की आई हो, लेकिन एक वीकनेस मिल गई, राइट। ठीक इसी तरीके से जब ये इस लेवल पे वापस आया, यहां पर देखिए फिर वापस अगेन टू कैंडल्स मिली, अगेन टू कैंडल्स रेड है, रेड कैंडल्स मिली, यानी काम तो कर रहा है। पांच मिनट के टाइम फ्रेम पे अभी अगर आप देखेंगे तो जहां जहां ओवर बॉट आ रहा है वहां पर दो दो कैंडल्स आपको मिल रही है। यहां पर देखिए इस कैंडल पे इसने एक सिग्नल दिया, सिर्फ एक कैंडल थी जो डाउन गई है, पांच मिनट की कैंडल है, उसके बाद डाउन नहीं गई है। फिर उसके बाद यहां देखिए, यहां भी एक रेड, एक रेड कैंडल है, डाउन गई है। और फिर ये वाली कैंडल देखिए, यहां पर तीन कैंडल्स रेड मिल गई है कॉन्टिन्यूसली। और उसके बाद यहां पर देखिए, यहां पर भी तीन कैंडल्स कॉन्टिन्यूसली रेड मिल गई है। यहां पर देखिए एक कैंडल रेड मिली है। तो आप देख रहे हैं कि मार्केट तो अप ट्रेंड में है, मार्केट तो धीरे धीरे ऊपर गया है, लेकिन उसके बावजूद भी हम दो कैंडल, तीन कैंडल और एक कैंडल रेड देख पा रहे हैं, यानी एक वीकनेस देख पा रहे हैं। तो अगर कोई स्कैल्पर होता तो फटाफट एंटर करके एग्जिट कर जाता, लेकिन मैं आपको कभी भी सजेस्ट नहीं करता कि ट्रेंड के अगेंस्ट कोई ट्रेड ले। ट्रेंड तो आपके फेवर में होना ही चाहिए। इसका सॉल्यूशन क्या है, सॉल्यूशन मैं बताऊंगा। तो पहले तो आपने ये ऊपर वाले जितने सिग्नल्स थे वो पकड़ लिए, अब एक बार ये नीचे वाले सिग्नल्स पकड़ लेते हैं अब ट्रेंड के अंदर वो कैसे परफॉर्म करेंगे। तो यहाँ पर कुछ सिग्नल्स मिल रहे हैं मुझे, थोड़ा सा चार्ट को आगे करते हैं और चीज समझाने की कोशिश मैं कर रहा हूं आपको। यहां पर देखिएगा, एक सिग्नल दोस्तों मुझे मिला यहां पर। ये सिग्नल कब मिला है? जब मार्केट दो रेड कैंडल बना रही थी, टू रेड कैंडल्स यहां मार्केट बना रही थी। अगर आगे का चार्ट आप एक सेकंड के लिए हाइड कर दो, सोचो ना, तो आपको पता लगेगा यहां पर काफी लोग शॉर्टिंग का सोच रहे होंगे, लेकिन ये indicator क्या कह रहा है, नहीं जी ये तो ओवरसोल्ड हो गया, यहां पर एक बाइंग आ सकती है। आप देखिए एक कैंडल ग्रीन मिली, उसके बाद फिर यहां पर देखिए दो चार पांच कैंडल्स यहां पर लगातार आपको ग्रीन मिल गई। अगर आप स्कैल्पर होते तो पैसे कमा के निकल सकते थे। उसके बाद देखिए एक सिग्नल आपको यहां मिला जहां पर ट्वेंटी के लेवल पर आया और यहां पर देखिए रेड कैंडल पे मिला, और यहां से मूवमेंट देखिए कहां तक आई है। अब बहुत बड़ी मूवमेंट नहीं है, आपको थर्टी पॉइंट्स की मूवमेंट है बैंक निफ्टी में, ट्वेंटी थर्टी पॉइंट्स की, जो कम नहीं होती है दस बीस मिनट के अंदर, पाँच दस मिनट में। उसके बाद देखिए यहाँ पर हो गया था ओवरसोल्ड, और यहाँ पर देखिए स्ट्रॉन्ग रैली ऊपर की तरफ आ गई। बीच बीच में स्ट्रॉन्ग रैली मिलेगी, लेकिन ट्रेंड के साथ में काम करेंगे तो स्ट्रॉन्ग रैली मिलेगी। तो इस तरीके से आप देख रहे हैं कि जहां जहां टचिंग पॉइंट है, कहीं ना कहीं indicator एक आध कैंडल तो ऐसी बन रही है जो उसके indicator के हिसाब से काम कर रही है, राइट। तो प्योरली indicator क्या हो गया, scalper के लिए हो गया।
अब बात कर लेते हैं कि ट्रेंड आइडेंटिफिकेशन कैसे करें विद मोमेंटम। देखिए स्कैल्पर पैसा तभी बनाएगा अगर आप ऑप्शंस में काम कर रहे हैं, कॉल खरीदते हैं, पुट खरीदते हैं या इंट्राडे में कोई स्टॉक्स खरीदते हैं, कुछ मिनट्स के लिए रखना चाहते हैं, स्कैल्पिंग करना चाहते हैं, तो आपका पैसा बनेगा कब? जब मोमेंटम होगा, क्योंकि मोमेंटम में तेजी से खींचेगा और फटाफट पैसा बनेगा। तो दोनों चीज़ इस वीडियो में कंप्लीट हो जाएगी, मोमेंटम और ट्रेंड। साथ में ये ओवरबॉट और ओवरसोल्ड के जो लेवल्स बताएगा आपको Connor's RSI, ये भी आपका क्लियर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ पर क्या कर रहे हैं हम, एक indicator और लगा रहे हैं, हम जा रहे हैं और अब की बार कौन सा indicator लेंगे, RSI, हमारा प्लेन वेनिला RSI. ये देखिए relative strength index ये ले लिया। थोड़ी सी हम इसकी सेटिंग्स, थोड़ा सा स्टाइल चेंज करेंगे ताकि हमें क्लैरिटी और अच्छे से मिले। तो यहाँ पर हम ऊपर का लेवल रख रहे हैं 60, नीचे का लेवल रख रहे हैं 40, कलर हम इसको रखेंगे ग्रीन और थोड़ा सा इसको बड़ा करेंगे, लाइन इसको मिडल लाइन हटा रहे हैं, इसको रेड रख रहे हैं, थोड़ा सा इसको बड़ा करेंगे, लाइन लगाएंगे और हमारी जो बीच वाली लाइन है इसको भी थोड़ा बड़ा करेंगे। ये जी हमारा नीचे का एक RSI तैयार हो गया। तो ये ऊपर क्या काम कर रहा है, Connor's RSI काम कर रहा है और नीचे हमारा नॉर्मल RSI. तो सबसे पहले मोमेंटम और ट्रेंड पिक करने के लिए दो चीज़ों का ध्यान रखिए, बहुत ही सिंपल है। अगर RSI 60 से ऊपर चल रहा है, ये जो ऊपर आप ग्रीन लाइन देख रहे हैं ना, ये लाइन है 60 की, ये है 60 की लाइन। अगर RSI 60 से ऊपर चल रहा है तो जब तक यह ऊपर है तब तक सारी अपॉर्चुनिटी आप बाइंग की ढूंढिए। बाइंग की कहां पर ढूंढेंगे, ये नीचे के लेवल्स पर। जब ये अगर ये नीचे के लेवल्स पे होगा तो, तो ढूंढेंगे, अगर नहीं है तो नहीं मिला ट्रेड, राइट। और अगर RSI 40 है, ये देखिए अगर RSI ये रेड वाली लाइन के नीचे है जो अभी हमने सेट करी है, 40 के नीचे है, तो इस वाली लाइन पे आप सारे सिग्नल्स कौन से ढूंढेंगे, शॉर्ट करने के, जहां आपको सिग्नल मिलेगा। और ये शॉर्ट करने के सिग्नल्स कहां देगा, इस लेवल पर, ये ऊपर के लेवल पर, राइट। तो इतना अगर आपको क्लियर है तो आपको बढ़िया मोमेंटम के साथ अच्छे ट्रेड्स मिल सकते हैं स्कैल्पिंग के लिए। अब देखते हैं कुछ एग्जाम्पल्स जहां पर हम अच्छे ट्रेड्स पिक कर सके। तो अभी देखिए निफ्टी थोड़ा अच्छे से गिरा था आज के दिन, एक ट्रेंड था नेगेटिव, और उसके अंदर देखिए यहाँ पर कुछ सिग्नल्स आ, मैं दिखाने की कोशिश करूंगा। यहाँ पर देखिए RSI 40 से नीचे है, यानी रेड लाइन से नीचे है, और यहाँ भी देखिए ये रेड लाइन से नीचे ही था, इधर की तरफ भी। जब ये रेड लाइन से नीचे है तो आपको ऊपर के जितने सिग्नल्स है पिक करने हैं। जैसे कि मुझे एक सिग्नल दिखाई दे रहा है यहाँ पर, यहाँ पर ये 80 के लेवल के आसपास था, और यहाँ पर अगर आप देखेंगे एक रेड कैंडल, कुछ ही देर बाद एक रेड कैंडल फॉर्म्ड हो गई। जब ये रेड कैंडल यहाँ फॉर्म्ड हो गई, देखिए तीन चार कॉम्बिनेशन आपने मिला लिए। पहला ट्रेंड नेगेटिव है, मोमेंटम भी तेजी से नीचे की तरफ जा रहा है। दूसरा हमारा कॉर्नर RSI कह रहा है जी ओवरबॉट हो गया, यानी तीन जो एक बुलिश कैंडल आई थी इनका रेलेवेंस खत्म हो गया है, अब यहाँ से मार्केट नीचे गिर सकता है। उसके बाद थोड़ा सा वेट कर लीजिए एक नेगेटिव कैंडल का, तो यहाँ देखिए एक नेगेटिव कैंडल यहाँ पर मिल गई है और फटाक से चार पांच कैंडल नीचे। अगर आप स्कैल्पिंग करते डेफिनेटली इसमें पैसा बनता है, एक प्रॉफिटेबल ट्रेड था। उसके बाद देखिए यहां पर ये आ गया, ये देखिए ये वाला ट्रेड, यहां पर देखिए एक नेगेटिव कैंडल फॉर्म्ड हो गई, ऊपर की तरफ वीक गया और फटाफट से मार्केट नीचे गिर गया। बढ़िया सिग्नल्स मिल गए आपको। उसके बाद देखिए ये वाला सिग्नल, यहां पर देखिए एक कैंडल फॉर्म्ड हुई, एक नेगेटिव कैंडल का वेट करिए, नीचे गिरा, बहुत तेजी से नीचे नहीं आया, स्लाइटली नीचे आ गया। उसके बाद ये वाला सिग्नल भी वर्क करता हुआ आपको दिखाई दे रहा है। तो लगातार तीन चार हमने ट्रेड देखे जो काम करते हुए हमें दिखाई दे रहे हैं। तो ये थे डाउन साइड के, अप साइड वाले भी देख लेते हैं। RSI ऊपर होना चाहिए तभी मिलेंगे, अभी तो फिलहाल दिख नहीं रहा। ये देखिए, नहीं यहाँ पर भी नहीं है। ये थोड़े से डाउन वाले दोस्तों मुझे सिग्नल्स मिल गए, ये मैं दिखा देता हूँ आपको, फिर बुलिश वाले भी देखेंगे। यहाँ पर देखिए एक बार इसने कहा जी यहाँ से डाउन जा सकती है, ये देखिए ग्रीन कैंडल पे बोला है डाउन, अगली कैंडल डाउन है, आगे आने वाली भी कुछ कैंडल्स डाउन है। यहाँ पर देखिए इसने बोला डाउन जा सकती है, डाउन गया, और यहाँ पर क्या सकता था डाउन जा रही है। ये लगातार तीन सिग्नल्स मिले थे स्कैल्पिंग के, तीनों काम करे, और इन तीनों सिग्नलों में अगर आप RSI देखेंगे तो 40 के नीचे था, राइट। तो मोमेंटम भी डाउन था, सिग्नल्स मिल गए, बढ़िया शॉर्टिंग के ट्रेड्स मिल गए। उसके बाद बुलिश साइड के मैं दिखा देता हूं अगर कुछ मिलता है तो। हाल फिलहाल में मार्केट काफी बुलिश थी। यहाँ पर देखिए RSI देखिए 60 के ऊपर निकल गया है, यहाँ पर ध्यान दीजिए RSI 60 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, अबव 60, मोमेंटम ऊपर की तरफ है। इस मोमेंटम के अंदर पहला ट्रेड कौन सा बन रहा है, ये वाला। इस ट्रेड में देखिए यहां पर सिग्नल मिला, ऊपर गया मार्केट, डेफिनेटली गया। यहां पर देखिए एक सिग्नल और मिला आपको, ये वाला। यहां पर देखिए बहुत ज्यादा ऊपर नहीं गया मार्केट, मार्केट गया सिर्फ 20 या 30 पॉइंट्स, लेकिन ऊपर गया। अगर आप स्कैल्पर है तो इस 3 4 5 कैंडल में आप एग्जिट कर दोगे, नहीं तो छोटा सा स्टॉप लॉस लेके निकल जाओगे। बस इस 60 के ऊपर ये जब तक था दो ही सिग्नल्स मिले, तीसरा सिग्नल मिला ही नहीं, आया ही नहीं इसके आसपास कि कुछ, ये बहुत दूर है। देखिए ये जो ट्रेड आपने लिया था ना, ये शायद यहीं एग्जीक्यूट हुआ होगा, तो इसका कोई रेलेवेंस नहीं है। तो यहाँ पर देखिए दो सिग्नल्स मिले, दोनों में पैसा बना और आप एग्जिट होके निकल कर। बस यही काम दोस्तों कर सकते हैं आप इस indicator के साथ। तो उम्मीद कर रहा हूं कि ये जो थोड़ी सी आपकी नॉलेज बढ़ी है, एक नई चीज़ आपने सीखी है कि कॉनर इंडिकेटर जो इतनी जल्दी रिएक्ट कर रहा है, कैंडल टू कैंडल रिएक्ट कर रहा है, ये टाइम ही नहीं ले रहा, ये लैग ही नहीं दे रहा, तो किस तरीके से आपको ट्रेडिंग सिग्नल्स स्कैल्पिंग के लिए मिल सकते हैं। उम्मीद करता हूं कि थोड़ी सी स्कैल्पर बढ़ेंगे इस वीडियो को देखने के बाद, लेकिन स्कैल्पर की जो लाइफ है ना बहुत फास्ट है, कोई इंटरप्शन नहीं चाहिए, फटाफट सिग्नल लेने हैं, फटाफट एंट्री और फटाफट एग्जिट, ये बड़ा इंपॉर्टेंट होता है। इतना आसान नहीं है सिर्फ इंडिकेटर देख के आप अगले दिन से लाख लखपति बन जाओगे, करोड़पति बन जाओगे, इतना आसान मार्केट होता ही नहीं। ट्रेडर की लाइफ इतनी सिंपल नहीं है। जितना अच्छा डिसिप्लिन रखोगे उतने अच्छे से मार्केट से पैसा कमाओगे। तो शुरुआत हमेशा पेपर ट्रेड से करें, प्रैक्टिस करें, खुद माइंडसेट को ठीक करें। बहुत थोड़े पैसे लगा के मार्केट में आए, जीरो हो जाए तो फर्क ना पड़े, और उस थोड़े पैसे से अगर पैसा कमाने लग जाओ तो बाकी पैसे की जरूरत नहीं पड़ेगी। स्कैल्प, स्कैल्पिंग में पैसा ही बहुत थोड़ा चाहिए होता है, ज़्यादा पैसे की ज़रूरत ही नहीं होती, बहुत थोड़े पैसे से काम हो जाता है। तो उतना ही पैसा लाओ, जीरो हो जाए फर्क ना पड़े, प्रैक्टिस करो, चीज़ें समझ में आती तो ठीक है, नहीं आती तो शेयर बाजार की इन्वेस्टमेंट तो आपके लिए हमेशा ही रहेगी। तो यही था दोस्तों आज की वीडियो में, उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। जल्दी मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए good bye, God bless you, bye bye दोस्तों।